नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel Dhauladhar updates में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल में देख ही चुके हैं कि 10 मई 2020 की पांच सबसे बड़ी खबरें जो हम आज आपके लिए इस वीडियो में बताने जा रहे हैं। तो हिमाचल प्रदेश में Lockdown थ्री चला होता है, इसके दौरान जो है बिजली उपभोक्ताओं के लिए जो है बहुत बड़ा झटका जो है सरकार ने दिया है। तो जाने हिमाचल की स्थिति, तो इसके बारे में पूरी जानकारी जो है इस वीडियो में बताई जाएगी। तो वीडियो पर एंड तक बने रहें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को SCRIBE करना बिल्कुल ना भूलें और साथ में बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि आपको आगे भी जो है ऐसी लेटेस्ट Breaking news की जो है नोटिफिकेशन मिलती रहे। और जिन्होंने अब तक वीडियो को लाइक नहीं किया वो वीडियो को लाइक भी जरूर करें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आज की सबसे पहली न्यूज़, कुल्लू में कर्फ्यू में ढील के दौरान बिना पास दौड़ेंगी टैक्सियां। कुल्लू जिले में कर्फ्यू में ढील के दौरान टैक्सी ऑपरेटर सात घंटे टैक्सियां चला सकेंगे। इस संबंध में शनिवार को उपायुक्त कुल्लू डॉक्टर ऋचा वर्मा ने अधिसूचना जारी की है, दी है कि टैक्सी चालकों को इसके लिए कर्फ्यू पास की जरूरत नहीं पड़ेगी। इस दौरान सामाजिक दूरी का पालन किया जाना आवश्यक है। तो प्रशासन के आदेश से जिला कुल्लू के हजारों टैक्सी चालकों को फायदा मिलेगा। वहीं जिला प्रशासन ने जिला में रविवार को बाजार बंद रखने के भी जो है आदेश जारी कर दिए हैं। उपायुक्त कुल्लू डॉक्टर ऋचा वर्मा ने कहा कि जिला मुख्यालय के लोअर ढालपुर में आगामी आदेश तक पहले की तरह जो है बारी बारी दुकानें खोली जाएंगी। उपायुक्त द्वारा जारी नए आदेश का जिलावासियों ने स्वागत किया है। आज की दूसरी बड़ी खबर, हिमाचल में महंगी होगी बिजली, कोविड सेस लगाने की तैयारी। कोरोना से बचाव के लिए हुए Lockdown का खामियाजा प्रदेश की जनता को अब महंगी बिजली दरें चुकाकर भुगताना होगा। मंत्रिमंडल बैठक में बिजली के विभिन्न स्लैब पर कोविड सेस लगाने को सैद्धांतिक मंजूरी दी गई है। बिजली बोर्ड प्रबंधक से इस बाबत विस्तृत रिपोर्ट जल्द देने को कहा गया है। सूत्रों के बताया कि लाइफलाइन कंज्यूम स्लैब जो शून्य से नब्बे यूनिट तक होता है उस पर कोविड सेस नहीं लगेगा। तो इसके बाद के स्लैब पर कुछ फीसदी का कोविड सेस जो है लगाया जाएगा, इससे बिजली महंगी हो जाएगी। हालांकि कोविड सेस कितना फीसदी लगेगा इसको मंजूरी मंत्रिमंडल की आगामी बैठक में दी जाएगी। उधर विद्युत नियामक आयोग की प्रदेश में साल दो हज़ार बीस इक्कीस के लिए बिजली की दरों को तय करने में जुटा है। ऐसे में अगर बिजली की दरें भी बढ़ जाती हैं तो लाखों उपभोक्ताओं की जेब पर बहुत अधिक आर्थिक बोझ पड़ेगा। अभिभावकों को मिलेगी राहत, निजी स्कूलों की फीस कम करने पर होगा फैसला। तो निजी स्कूलों में पढ़ने वाले लाखों बच्चों के अभिभावकों को सरकार बड़ी राहत देने जा रही है। सोमवार को प्रदेश सरकार निजी स्कूलों की फीस कम करने पर फैसला लेगी। इसके लिए शिक्षा मंत्री सुरेश भारद्वाज ने सोमवार को सचिवालय में शिक्षा विभाग के अधिकारियों की बैठक बुलाई है। संभावित है कि इस बैठक में मार्च से मई तक की सिर्फ ट्यूशन फीस ही वसूलने के निजी स्कूलों को आदेश जारी हो सकेंगे।
शिक्षा मंत्री सुरेश भारद्वाज ने बताया कि इस मामले को लेकर सरकार गंभीर है। सोमवार को इस बाबत फैसला लिया जाएगा। शनिवार को प्रदेश की जनता से फेसबुक लाइव के दौरान जो शिक्षा मंत्री ने निजी स्कूलों से आग्रह किया है कि फीस लेने के लिए अभिभावकों पर दबाव न बनाया जाए। सरकार ने आगामी आदेशों तक निजी स्कूलों को फीस नहीं लेने के आदेश दिए हैं। आदेशों का पालन नहीं करने वाले निजी स्कूलों के खिलाफ डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट के तहत जो है कार्रवाई की जाएगी। तो रिपोर्ट में मार्च से मई तक तीन माह की सिर्फ ट्यूशन फीस ही निजी स्कूलों को लेने की सिफारिश की गई है। इसके एवज में निजी स्कूल कोई भी बिज, बिजली पानी सहित टैक्स में कुछ छूट देने का प्रावधान जो है किया जा गया। ऐसे में अब सोमवार को शिक्षा मंत्री की अध्यक्षता में होने वाली बैठक में इस संदर्भ में फैसला लेकर लाखों अभिभावकों को राहत दी जा सकती है। ऑनलाइन पढ़ाई से नहीं जुड़ सके विद्यार्थियों के घर पहुंचाए जाएंगे नोट्स, निदेशालय ने लिया फैसला। तो ऑनलाइन पढ़ने से नहीं, जो ऑनलाइन पढ़ाई हो रही थी तो उससे जो है कई विद्यार्थी जो है नहीं कर पाए हैं ऑनलाइन पढ़ाई, तो उसके लिए जो है उनको घर पर ही जो है नोट्स पहुंचाए जाएंगे। नौवीं से बारहवीं कक्षा के सभी विद्यार्थियों की पढ़ाई बनाए रखने के लिए जो है उच्च शिक्षा निदेशालय ने ये फैसला लिया है। इसके अलावा व्हाट्सएप से पढ़ रहे बच्चों की अब ऑनलाइन ही रोज़ाना हाजिरी भी सुनिश्चित की जाएगी। ऑनलाइन शिक्षा में सत्तर फीसदी बच्चे जुड़ चुके हैं। शेष बच्चे के पास जो है स्मार्टफोन न होने के चलते सरकार ने अब ऐसे बच्चों तक व्हाट्सएप पर हो रही पढ़ाई के नोट्स पहुंचाने का फैसला लिया है। तो उच्च शिक्षा निदेशालय डॉक्टर अमरजीत कुमार शर्मा ने बताया कि सरकार ने हर बच्चे की पढ़ाई को Lockdown के दौरान सुचारू बनाए रखने के लिए आदेश दिए हैं। ऐसे में जिन बच्चों के अभिभावकों के पास स्मार्टफोन नहीं है उन्हें शिक्षक घर जाकर नोट्स देंगे। सभी उपनिदेशकों और प्रधानाचार्यों से ऐसे बच्चों का ब्यौरा मांगा गया है। यह आंकड़ा एकत्रित होने के जल्द से जल्द जो है इन बच्चों की पढ़ाई को भी शुरू करवाया जाए। मंगलवार से शुरू होगी रेडियो पर क्लास। तो दूरदर्शन के साथ साथ जो है अब नौवीं, दसवीं और जमा दो कक्षा की विद्यार्थियों की मंगलवार से रेडियो पर होगी क्लास स्टार्ट। तो सुबह दो घंटे दो घंटे ग्यारह से एक बजे तक विषय जो है बार रेडियो के माध्यम से पाठ पढ़ाए जाएंगे। तो ये इन्होंने जो है टाइमिंग बता रखी है कि प्रथम सेशन जो होगा वो ग्यारह बजे से नौवीं कक्षा का होगा। तेरह तेरह मिनट अंग्रेजी और साइंस पढ़ाई जाएगी। इसके बाद दसवीं को अंग्रेजी और सोशल साइंस का पाठ तेरह और चौदह मिनट के लिए पढ़ाया जाएगा। शेष टू नहीं सेशन टू में बारह बजे से दसवीं कक्षा और तेरह मिनट संस्कृत, फिर जमा दो कक्षा को इतिहास, राजनीतिक शास्त्र और अंग्रेजी पा, पाठ एक बजे तक पढ़ाया जाएगा।
हिमाचल प्रदेश में बीएड कोर्स में प्रवेश के लिए ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। तो H हिमाचल प्रदेश BEd entrance exam जो है उसके लिए जो है जो है ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भरने के लिए जो है इन्होंने जो है वेबसाइट पर जो है प्रोस्पेक्टस जारी कर दिया है। और छात्र इस पोर्टल के माध्यम से जो एचपीयू का एडमिशन पोर्टल जो है खोल दिया गया है और छात्र इस पोर्टल के माध्यम से जो है अपना जो है लॉगिन आईडी बनाकर जो है आठ जून तक आवेदन कर सकते हैं। और इसके लिए जो है इन्होंने बता रखा है कि तिहत्तर बीएड कॉलेज संस्थाओं की सीटों का आवंटन किया गया है। प्रदेश भर में जो है करीब आठ हज़ार पाँच सौ सीटें हर स्तर में विश्वविद्यालय की इस परीक्षा के आधार से जो है भरी जाती हैं। तो पंद्रह केंद्र में होगी इस परी, ये परीक्षा। तो अम्ब, बिलासपुर, चंबा, धर्मशाला, हमीरपुर, कांगड़ा, कुल्लू, मंडी, नाहन, पालमपुर, रामपुर, सुंदरनगर, सोलन, ऊना और शिमला शामिल हैं। तो ये सेंटर जो है पंद्रह सेंटर जो है इनमें जो है परीक्षा होगी ये एंट्रेंस एग्जाम बीएड का। तो जनरल और ओबीसी के लिए 1100 फीस इन्होंने रखी है और आरक्षित अनुसूचित जाति जनजाति आईआरडीपी के लिए पाँच सौ पचास रुपये फीस जो है इन्होंने रखी है। तो ये थी आज की पांच मुख्य खबरें जो मैंने आपको आपको बताई। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को आप लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें और चैनल में जो है चैनल को SUBSCRIBE जरूर करें ताकि आपको आगे भी जो है ऐसे ही लेटेस्ट Breaking news की जो है नोटिफिकेशन मिलती रहे। और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें ताकि इन पांच मुख्य खबरों के बारे में जो है सभी को पता लग सके कि बीएड की एंट्रेंस एग्जाम के बारे में और जो Hp board ने जो फैसले लिए हैं और बिजली उपभोक्ताओं के लिए बड़ा झटका जो है दिया है सरकार ने। तो वीडियो के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय हिमाचल।